तो फ्रेंस आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में आज के वीडियो में बात करने वाला हूँ आपका अगर इस टाइब का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप क्या कर सकते हैं तब से पहले आपको इस जो गूगल क्रोम है आपको जाना होगा यहां पे प्ले इस्टोर में और यहां पर लिखना है गूगल क्रोम हूँ आप और यहां पर आपको इसको ओपन करना है ओपन करने के बाद अगर यहां पर अब्डेट मिलता है सब अब देट कर लीजिए अगर पहले से अपडेट नहीं मिलता है तो यहां से कोई दिक्कत नहीं है यहां से बैक आ जाईए उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर आपको जो गूगल प्रोम है उसको यहां पर इस तरीके से दवा के डाटा क्लियर करना है तो friends इसको आप प्रेस करके रखेंगे तो आपको एक icon का options दिखेगा जैसे कि आप देख सकते यह रा आइकन इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे storage पर क्लिक करना होगा storage आपको यहां पर देखने को मिल जाता है जैसे कि storage यह जो लिखा हुए आप देख सकते इस पर आपको click करना है click करने के बाद एक बार फिर से click करके बता दे तो इस पर click करने क्लिक करने के बाद manage वाले options पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको data clear पर क्लिक करना है और यहां से आपको ok कर देना है जैसे आप ok करेंगे तो आपका जो problem है वो fix हो जाएगा उसके लिए सबसे पहले आपको open करना होगा open करने के बाद आपको यहां पर permission देना होगा आपके Gmail ID के साथ तो यहां पर से allow कर दीजिए yes कर दीजिए अब जो problem है वो आपका successfully fix हो गया allow करने के बाद और यहां पर आपका ID भी login हो चुका है उपर मैं आप देख सकते हैं यहां पर दिख रहा होगा ठीक है अब यहां पर क् सिस्टम में चेक कीजिए कोई update आया होगा तो मैं setting में भी जाके देख देता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर नीचे जाकर करके हम देख लेते हैं तो यहां पर software update को हम चेक करेंगे यह रहा software update सबसे नीचे जाएंगे तो third number पर आपको दिख रहा होगा यह है आप दे update नहीं आया है और कोई problem नहीं है इसमें इस तरीके से आप fix कर सकते हैं वीडियो पर लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं सुरी में तो भाएं